नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ एसपी शर्मा। आप देख रहे हैं green garden channel. Green garden channel में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा Rajnigandha flower plant की केयर आप लोग कैसे करेंगे। आप लोगों ने Rajnigandha flower plant लगाए हैं और आपके पास Rajnigandha flower plant है। हो सकते हैं आपकी फ्लावर प्लांट में अभी फ्लावर खिलना भी स्टार्ट हो चुके हैं, क्योंकि आपने पहले लगाया है। मैं कुछ लेट हो चुके हैं इस साल, नो प्रॉब्लम। अभी भी मेरा flower plant में फ्लावर खिलेंगे और बहुत ही अच्छा फ्लावर खिलेगा। ये काफ़ी लंबी समय तक, ऑलमोस्ट नवंबर मंथ तक ये flower plant में मुझे फ्लावर मिलने वाला है और जून मंथ में ये flower plant में फ्लावर खिलेंगे। आपने अगर पहले लगाए होंगे तो आपको मई मंथ से ही फ्लावर मिलना स्टार्ट हो चुके होंगे। आज मैं बात करूंगा ये flower plant को मैं क्या देता हूँ, फर्टिलाइज़र क्या देता हूँ या क्या देना चाहिए, या आपके पास है तो आप क्या देंगे। Rajnigandha flower plant हम जब लगाते हैं, इसका बल्ब होता है प्याज जैसे होते हैं, वो प्याज जैसे जो बल्ब है, कंद है, उसको लगाते हैं। आप अगर एक लगाते हो तो आपके पास चार से छः प्लांट हो जाते हैं। आप अगर चार लगाते हो तो चार ऑलमोस्ट सोलह प्लांट में, सोलह से बीस प्लांट में कन्वर्ट हो जाते हैं। ये देखिए, जब मैंने लगाया था बल्ब, एक या दो बल्ब ही लगाए थे, ज़्यादा नहीं लगाया था, या एक बल्ब भी एक बल्ब के साथ चार बल्ब छोटे छोटे थे उसको लगाया था। छोटे लगाने के कारण ये प्लांट बड़े होने में थोड़ा सा टाइम लिया है। यहाँ पर मैंने चार पांच लगाए थे बल्ब, अलग अलग करके अलग अलग जगह पे देखिए, और सभी में प्लांट आए हैं और बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। ये flower plant को बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं पड़ते हैं और बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है। ध्यान रखिएगा, प्याज के अंदर जैसे पानी रहते हैं, सेम इसके अंदर भी जो बल्ब होता है, कंद होता है, उसके अंदर भी पानी स्टोर रहते हैं। तो पानी बहुत ज़्यादा नहीं दीजिएगा, फुल सनलाइट में रखेंगे, ओपन सनलाइट में ही रखना है। हमको शेड में या सेमी शेड में बिल्कुल भी नहीं रखना है। इसकी जो लीफ होता है, लीफ में भी वाटर होल्ड रहते हैं, इसलिए फुल सनलाइट बहुत ज़्यादा पसंद है। शेड या सेमी शेड बिल्कुल पसंद नहीं है। ओवर वाटरिंग कभी भी पसंद नहीं करता है। ओवर वाटरिंग आप अगर कर देंगे तो क्या होगा, इसकी कलर ग्रीन कलर का नहीं होंगे, लाइट ग्रीन कलर या पेल येलो कलर का हो जाएगा।
फर्टिलाइज़र कभी कभार देंगे, लेकिन जो फर्टिलाइज़र इसको चाहिए है सेम उसी हिसाब की फर्टिलाइज़र हमको देना है। इसमें आप ऑर्गेनिक लिक्विड फर्टिलाइज़र अगर देना चाहते हो तो मस्टर्ड केक लिक्विड फर्टिलाइज़र आप ना दें। काउडंग केक से बना हुआ लिक्विड फर्टिलाइज़र आप दीजिए, आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। या एक मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट एक लीटर पानी में फूलने के लिए डाल दीजिए। दो दिन बाद उस पानी को आप छान लीजिए। छान के एक लीटर पानी के साथ एक लीटर पानी ऐड करें, एक एक प्लांट को आधा लीटर करके दीजिए, चल जाएगा और बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। मैं अभी बात करूंगा इंसेक्टिसाइड की। ये फ्लावर प्लांट को इंसेक्टिसाइड की ज़रूरत है। इसमें आप अगर इंसेक्टिसाइड स्प्रे नहीं करेंगे तो इसकी जो लीफ है, लीफ में लीफ माइनर देखने को आता है। इसमें मेलीबाग की अटैक होता है। ये बहुत ज़्यादा घने होने के कारण बीच में मेलीबाग भी लग जाते हैं कई बार। तो इंसेक्टिसाइड में हम कॉन्फिडर कंटिन्यू स्प्रे करेंगे पंद्रह दिन अंतर से, बहुत ज़्यादा स्प्रे करने की ज़रूरत नहीं है। One M L per litre water dissolve करेंगे और इसके बाद पंद्रह दिन अंतर से एक बार हम स्प्रे कर देंगे कॉन्फिडर, तो हमको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ये लीफ और काफ़ी लंबा होंगे। और इसके बाद ये जो प्लांट है आप लोग देख पा रहे हैं, एक एक प्लांट ऊपर आएंगे इसका स्टिक, और जैसे ही स्टिक आएगा इसमें फ्लावर खिलना स्टार्ट होगा। स्टिक आते ही एक वीडियो मैं शेयर आप लोगों को कर दूंगा ताकि आप लोगों को और ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिल सके। इसके अंदर कंद होता है तो कंद को काफ़ी ज़्यादा फास्फोरस की ज़रूरत पड़ती है, इसलिए आप ऐसे फर्टिलाइज़र दीजिए जिसके अंदर फास्फोरस भी हो और ये लीफ भी अच्छा होना चाहिए, तो नाइट्रोजन भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। साथ में ये फ्लावर प्लांट में फ्लावर भी खिलेंगे, तो फ्लावर खिलने के लिए इसमें स्टिक आएंगे। ये देखिए प्लांट अभी बड़े होते जा रहा है, इसमें अभी स्टिक आएगा, ये देखिए। तो इसको पोटाश की भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है, तो हम ऐसे फर्टिलाइज़र देंगे जिसके अंदर नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाश तीनों ही होता है। हो सकता है सेम हो, सेम रेशियो की हो, तब भी चलेगा, आपको अच्छा रिजल्ट देगा। लेकिन एक बात मैं कहना चाहूँगा, जितने भी फ्लावर प्लांट आपके पास होंगे जिसके अंदर कंद होता है, बल्ब होता है, वो सब फ्लावर प्लांट को आपको एप्सम साल्ट नहीं देना है। इसमें एप्सल, एप्सम साल्ट की यानी कि मैग्नीशियम सल्फेट की ज़रूरत नहीं पड़ते है। ये फ्लावर प्लांट को आप प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर दे सकते हो। प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर आप अगर देंगे तो 10 दिन अंतर से एक बार आप प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर ज़रूर स्प्रे करें, आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। फर्टिलाइज़र लेने के लिए हम फर्टिलाइज़र लेंगे, देखिए सबसे पहले एक लीटर पानी ले लेंगे। एक लीटर पानी में हमको फर्टिलाइज़र मिलाना है। सेम रेशियो की फर्टिलाइज़र हम यूज़ करते हैं, N P K nineteen nineteen nineteen.
इसमें कोई भी कलर नहीं है, इसलिए इसका कलर वाइट है। आपके पास रेड कलर की हो सकते हैं, ग्रीन कलर की भी हो सकते हैं या ऑरेंज कलर की भी हो सकते हैं। अलग अलग कलर की आते हैं और वाइट कलर की भी हो सकते हैं। हम यहाँ से दो ग्राम क्वांटिटी में लेंगे एन पी के नाइनटीन नाइनटीन नाइनटीन। आपके पास ट्वेंटी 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 या एटीन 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 हो सकते हैं। आप लीजिए सेम रेशियो की टू ग्राम, एक लीटर पानी लिया, एक लीटर पानी में ऐड कर दिया। जब भी मैं केमिकल फर्टिलाइज़र देता हूँ साथ में कुछ, ये देखिए मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट ऑलमोस्ट एक ग्राम एक लीटर पानी में ऐड कर देते हैं। ये देखिए एक ग्राम हो चुके हैं और ये पानी में मैं डाल दूंगा। जब भी मैं केमिकल फर्टिलाइज़र देता हूँ उस टाइम मैं ये फर्टिलाइज़र ज़रूर ऐड करता हूँ। और इसके बाद अच्छा से हम मिक्स कर लेंगे। मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट में आप लोग यूज़ करें एम्पॉक्सिलिन कम्बी टू और नहीं तो उत्कर्ष कंपनी की कम्बी टू, आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इसके बाद हम पॉट में डाल देंगे। ये देखिए ऐसे करके ये हमने 300 ml डाला है एक पॉट में। सेकेंड पॉट में भी हम डाल देते हैं ये 300 ml। ये देखिए प्लांट अभी छोटे हैं, 300-400 ml करके डाल देंगे, 500 ml करके डाल देंगे, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं डालेंगे। एक लीटर एक पॉट में नहीं डालेंगे। थोड़ा सा और हम डाल देंगे इसमें, और थोड़े से इसमें भी और डाल देते हैं। ये डाल दिए, बाकी बचा हुआ है ये देखिए इतना हम दूसरे पॉट में डाल देंगे। ये फर्टिलाइज़र जो हमने दिए हैं, ये फर्टिलाइज़र अभी आपको हफ्ते में एक बार देते रहना है, पंद्रह दिन में एक बार नहीं देंगे। पंद्रह दिन में एक बार देंगे तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा। दोनों प्लांट को एक ग्राम से भी कम कम फर्टिलाइज़र दिया है, मतलब एन पी के नाइनटीन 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 एक ग्राम से भी कुछ कम मात्रा में आया है। और एक एक पॉट में काफ़ी सारे प्लांट है, तो फर्टिलाइज़र की ज़रूरत है। आप हफ्ते में एक बार दीजिए। जो फर्टिलाइज़र हमने दिए हैं सेम फर्टिलाइज़र दीजिए। मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट आप स्प्रे करेंगे तब भी चलेगा, ना भी करेंगे तब भी चलेगा, लेकिन जब फर्टिलाइज़र देंगे उस टाइम आप मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट ऐड करके ही दीजिए, आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों कोई भी क्वेरी है आप लोग कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट्स कीजिए, आप लोगों को पूरा कमेंट्स की आंसरिंग किया जाएगा। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया है, और अगर पसंद आते हैं तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं कोई वीडियो लेकर आऊँ आप तक तुरंत पहुँच सके। और एक बात है, देखिए ऑलमोस्ट चार सौ एम एल हमने दिए हैं और सॉयल देखिए पॉट की ड्रेनेज होल से निकलना स्टार्ट हो चुके हैं। आपकी पॉट की सॉइल भी ऐसे ही होना चाहिए। सॉइल में पानी टच होगा, पूरे सॉइल में जाएगा, एक्स्ट्रा पानी अगर होगा तो बाहर निकल आएगा। दोस्तों आज यही तक है, इसके बाद फिर मिलेंगे। Thanks for watching.